आखिर क्यों mamata banerjee कांग्रेस से दूरी बना रही हैं? आखिर क्यों mamata banerjee कांग्रेस का साथ नहीं दे रही हैं? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, आपको बता दें कि mamata banerjee बीजेपी पर कटाक्ष करने के लिए जानी जाती हैं और खुद की मेहनत का परचम पूरे देश में लहराया है। ये सभी को पता है कि किस तरीके से यहाँ पर जो है बंगाल में अपनी सरकार को बनाया था। लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों mamata banerjee कांग्रेस के साथ नहीं है, क्योंकि लगातार देखा जाए तो आज तमाम विपक्ष की पार्टियां एकजुट होने को तैयार हैं, क्योंकि ये ठान लिया गया है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं जो है बीजेपी सरकार को मात देनी है। लेकिन यहां पर mamata banerjee ने साफ तौर पर कहा था कि 2024 का लोकसभा चुनाव वो अकेले लड़ेंगी, अपने किस अपने दम पर लड़ेंगी, किसी का साथ नहीं देंगी। आखिर क्यों यहां पर mamata banerjee अपने आप को सर्वशक्तिशाली बता रही हैं? क्योंकि लगातार देखा जाए तो त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में किस तरीके से यहां पर टीएमसी की हार होती है ये आप सभी जानते हैं। सूत्रों ने कहा कि राष्ट्रीय राजधानी में तृणमूल कांग्रेस प्रमुख जिन लोगों से मुलाकात होने की संभावना है उनमें भी राजनीतिक दल भी शामिल हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को संयुक्त रूप से हस्ताक्षरित पत्र भेजा है। आपको बता दें यहां पर कि विपक्षी दलों के खिलाफ, जी हां, विपक्षी दलों के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियों के कथित दुरुपयोग को लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee उनसे मिलने के लिए राष्ट्रीय राजधानी का दौरा कर सकती हैं। ब्रिटेन में कांग्रेस नेता के, नेता राहुल गांधी की टिप्पणी और अडानी के खिलाफ हिंडनबर्ग रिपोर्ट की जांच संयुक्त संसदीय समिति से कराने की मांग को लेकर भाजपा नीत केंद्र सरकार और विपक्षी दलों के बीच संसद में टकराव के बाद यह कदम उठाया गया है। तृणमूल कांग्रेस के एक शीर्ष नेता ने बताया कि पार्टी प्रमुख दिल्ली के दौरे पर जाने की संभावना है। उन्होंने कहा कि कार्यक्रम को अभी तक अंतिम रूप नहीं दिया गया, लेकिन संभावना है कि वह मार्च के अंत या अप्रैल की शुरुआत में दिल्ली पहुंचेंगी और तमाम विपक्षी दलों से जो है मुलाकात करेंगी, लेकिन कांग्रेस को छोड़कर। लेकिन लगातार देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी ईडी, cbi तमाम मुद्दों को लेकर सड़क पर है, अडानी के मुद्दे को लेकर भी सड़क पर है, लेकिन इसके बावजूद भी mamata banerjee कांग्रेस के साथ क्यों नहीं है? क्योंकि आम आदमी पार्टी भी तो जेपीसी की मांग कर रहा है ना। लेकिन इसके बावजूद भी mamata banerjee, बनर्जी यहां पर अडानी और तमाम मुद्दों को लेकर दिल्ली पहुंचेंगी। लेकिन देखना यह होगा कि केंद्र की सरकार पर क्या कटाक्ष करेंगी और क्या यहां पर जो है कांग्रेस से हाथ मिलाएंगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।